युहन्ना रचित सूसमचार पहला अध्याय आदी में वचन था, और वचन परमेश्वर के साथ था, और वचन परमेश्वर था, यही आदी में परमेश्वर के साथ था, सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन हुआ, और जो कुछ उत्पन हुआ है, उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन न हुई, उसमें जीवन और वह जीवन मनुश्यों की जोती थी, और जोती अंधकार में चमकती है, और अंधकार ने उसे ग्रहन न किया। एक मनुश्य परमेश्वर की ओर से आ उपस्तित हुआ, जिसका नाम युहन्ना था। यह गवाही देने आया कि जोती की गवाही दे, ताकि सब उसके द्वारा विश्वास लाएं। वह आप तो वह जोती न था, परन्तु उस जोती की गवाही देने के लिए आया था। सच्ची जोती, जो हर एक मनुश्य को प्रकाशित करती है, जगत में आने वाली थी। वह जगत में था, और जगत उसके द्वारा उत्पन हुआ, और जगत ने उस उसे नहीं पहचाना। वह अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे ग्रहन नहीं किया, परन्तु जितनों ने उसे ग्रहन किया, उसने उन्हें परमेश्वर के संतान होने का अधिकार दिया, अर्थात उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास रखते हैं। वे ना तो न मनुष्य की इच्छा से परंतु परमेश्वर से उत्पन हुए हैं, और वचन देहधारी हुआ, और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया, और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी, जैसी पिता के एक लौते की महिमा, युहन्ना ने उसके व वही है जिसका मैंने वरणन किया, कि जो मेरे बाद आ रहा है, वह मुझसे बढ़कर है, क्योंकि वह मुझसे पहले था, क्योंकि उसकी परिपूर्णता से हम सब ने प्राप्त किया, अर्थात अनुग्रह पर अनुग्रह, इसलिए की विवस्था तो मूसा के द्वारा दी परमेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, एक लोता पुत्र जो पिता की गोद में है, उसी ने उसे प्रगट किया, युहन्ना की गवाही यह है, कि जब यहुदियों ने यरुशलेम से याजकों और लेवियों को उससे यह पूछने के लिए भेजा कि तू कौन है, तो उ उसने यह मान लिया और इनकार नहीं किया, परंतु मान लिया कि मैं मसीह नहीं हूँ, तब उन्होंने उससे पूछा तो फिर कौन है, क्या तू एलिया है, उसने कहा, मैं नहीं हूँ, तो क्या तू वह भश्ड लगता है, उसने उत्तर दिया कि नहीं, तब उन्होंने उससे पूछा, फिर तू है कौन? ताकि हम अपने भेजने वालों को तर दें, तू अपने विश्य में क्या कहता है? उसने कहा, मैं जैसा यशाय भश्वत्ता ने कहा है, जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हूँ, कि तुम रभू का मार्ग सीधा करो. ये फरीसियों की ओर से भेजे गए थे, उन्होंने उससे यह प्रश्न पूछा, कि यदि तू ना मसीह है, और ना एलिया, और ना वह भश्वत्ता है, तो फिर बप्तिस्मा क्यों देता है? यहनना ने उनको उतर दिया, कि मैं तो जल से बप्तिस्मा देता हूँ, परंतो तुम्हरे बीच में एक ब्रक्ति खड़ा है, जिसे तुम नहीं जानते, अर्थात मेरे बाद आने वाला है, जिसकी जूती का बंध मैं खोलने के योग्य नहीं, यह बातें यर्दन के पार बैतनिया में हुई, जहां यहनना बप्तिस्मा देता था, दूसरे दिन उसने इश्यू को अपनी और आते देखकर कहा, देखो, यह परमेश्वर का मेमना है, जो जगत का पाप उठा ले जाता है, यह वही है, जिसके विश्य में मैंने कहा था, कि एक पुरुष मेरे पीछे आता है, जो मुझ से स्रेष्ट है, क्योंकि वह मुझ से पहले था, और मैं तो उसे पहचानता न था, पर उतरते देखा है, और वह उस पर ठहर गया, और मैं तो उसे पहचानता नहीं था, परंतु जिसने मुझे जल से बप्तिस्मा देने को भेजा, उसीने मुझ से कहा, कि जिस पर तु आत्मा को उतरते और ठहरते देखे, वही पवित्रात्मा से बप्तिस्मा देने वाला है, औ और मैंने देखा और गवाही दी है कि यही परमेश्वर का पुत्र है। दूसरे दिन फिर यहनना और उसके चेलों में से दो जन खड़े हुए थे। और उसने ईश्व पर जो जा रहा था द्रस्टी करके कहा, देखो यह परमेश्वर का मेमना है। तब वे दोनों चेले उसक यह सुनकर ईश्व के पीछे हो लिए। ईश्व ने फिर कर और उनको पीछे आते देखकर उनसे कहा, तुम किसकी खोज में हो। उन्होंने उससे कहा, हे रब्बी, अर्थात, हे गुरू, तू कहा रहता है। उसने उनसे कहा, चलो, तो देख लोगे। तब उन्होंने आकर उसके रहने का स्थान देखा, और उस दिन उसी के साथ रहे। और यह दसमे घंटे के लगभग था। उन दोनों में से जो यहनना की बात सुनकर ईश्व के पीछे हो लिए थे, एक तो शमौन पत्रस का भाई अंद्रियास था। उसने पहले अपने सगे भाई शमौन से मिल कर उससे कहा कि हमको ख्रिस्तस अर्थात मसीह मिल गया, वह उसे ईश्व के पास लाया, ईश्व ने उस पर द्रश्टी करके कहा कि तू यहनना का पुत्र शमौन है, तू कैफा अर्थात पत्रस कहलाएगा। तूसरे दिन ईश्व ने गलील को जाना चाहा और फिलिप्पु नतनेयल से मिलकर उससे कहा कि जिसका वरणन मूसा ने वेवस्था में और भविश दक्ताओं ने किया है, वह हमको मिल गया, वह यूसुफ का पुत्र यिश्व नासरी है। नतनेयल ने उससे कहा क्या कोई अच्छी वस्तु भी नासरत से निकल सकती है। फिलिप्पुस ने उससे कहा चल कर देख ले। यिश्व ने नतनेयल को अपनी और आते देखकर उसके विशे में कहा देखो यह सच मुछ इसराइली है, इसमें कपट नहीं। नतनेयल ने उससे कहा तू मुझे कहां से जानता है। यिश्व ने उसको उतर दिया। इस से पहले कि तू परमेश्वर का पुत्र है, तू इसराइल का महराजा है। यिश्व ने उसको उतर दिया। मैंने जो तुझ से कहा कि मैंने तुझे अंजीर के पेड़ के तले देखा, क्या तू इसी लिए विश्वास करता है, तू इस से बड़े बड़े काम देखेगा। फिर उसने कहा, मैं तुम से सच सच कहता हूँ, कि तुम स्वर्ग को खुला हुआ और परमेश्वर के स्वर्ग दूतों को उपर जाते और मनश्य के पुत्र के उपर उतरते देखोगे।